Hello friends, welcome to my channel Stories of India और मैं हूं प्रीति। मैं अपनी वीडियोस में इंडिया की जगह जगह की इंफॉर्मेशन देती हूँ, जैसे कि किसी भी जगह की हिस्ट्री, कल्चर, Floras, Faunas, वहाँ पे क्या क्या मिलता है, वहाँ पे अगर आप घूमने जाना चाहते हो तो कैसे जा सकते हो, मतलब फुल्ली Travel Guide, ये सब की इंफॉर्मेशन मैं अपनी वीडियोस में देती हूँ। तो आज जिस जगह की इंफॉर्मेशन मैं देने वाली हूँ वो है Kanha Tiger Reserve and National Park के Floras and Faunas के ऊपर, और इसकी Travel Guide भी मैं अपनी वीडियो में देने वाली हूँ। इस टाइगर रिजर्व के ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है, जिस वीडियो में मैंने कान्हा टाइगर रिजर्व के इंट्रोडक्शन, वहाँ के टाइगर प्रोटेक्शन, वहाँ के लोकल ट्राइब, इन सब की डिटेल्स मैंने दिया था। अगर आप वो जानना चाहते हो तो एक बार जाके वो वीडियो भी आप देख सकते हो। और अगर आपको आज मेरा आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ऐसे इंडिया की और भी जगहों के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं कान्हा टाइगर रिजर्व के Floras and Faunas के ऊपर। पहले जानते हैं कान्हा टाइगर रिजर्व के Floras के बारे में। ये जो कान्हा टाइगर रिजर्व है ना, यहाँ पे फूलों के पौधों के एक हजार से भी ज्यादा प्रजातियों का ये घर है, ये कान्हा टाइगर रिजर्व। इसके तराई का जो जंगल है वहाँ पे शाल और अन्य मिश्रित वन, मिश्रित वन पेड़ों का मिश्रण है जो घास के मैदानों से घिरा हुआ है। और इस टाइगर रिजर्व के जो उच्च भूमि के जंगल है वहाँ पे कुछ उष्णकटिबंधीय की नम शुष्क पर्णपाती प्रकार के होते हैं और पर्णपाती उस टाइप के कुछ पेड़ पौधे मिलते हैं। और इस जो कान्हा टाइगर रिजर्व के जो ढलानों पर है वहाँ पे कुछ बांस की जातियों मिलते हैं, जाति मिलते हैं, जो बांस पूरी तरह से एक अलग प्रकृति की होते हैं। और यहाँ के जो घने जंगल है उनमें एक बहुत विशेष बात है, वहाँ पे एक ट्री है, उसको लोग ना घोस्ट ट्री बोलते हैं, मतलब भूत वृक्ष, ये भी वहाँ पे देखा जाता है। अब जानते हैं इसके फॉनस के बारे में। कान्हा टाइगर रिजर्व के जो फॉनास है, मतलब क्या क्या एनिमल्स मिलते हैं यहाँ पे, ज्यादातर मिलते हैं बंगाल टाइगर, इंडियन लेपर्ड, ढोले, स्लॉथ बेयर, बंगाल फॉक्स और इंडियन जैकल। और यहाँ के जो बरसिंघा सबसे फेमस जो है बरसिंघा, वो भी यहाँ के स्वैम्पी एरियाज जो होते हैं वहाँ पे देखा जाता है। और यहाँ पे वहाँ के वाटर बॉडीज के पास गौर बहुत ज्यादा देखा जाता है। और वहाँ पे यहाँ पे एक और एनिमल है ब्लैक बक, ये देखा जाता है लेकिन बहुत ही कम देखा जाता है। ये तो थे एनिमल्स, लेकिन यहाँ पे ये जो टाइगर रिजर्व है यहाँ पे काफी सारे बर्ड्स देखे जाते हैं। टोटल ऑलमोस्ट 300 प्रजाति के, मतलब 300 प्रजाति के बर्ड्स यहाँ पे देखा जाता है, जिनमें से कुछ फेमस बर्ड्स है कि black ibis, Asian green bee eater, cattle egret, plum headed parakeet, Indian pond heron, drongo, common teal, crested serpent eagle, Indian grey hornbill, Indian roller, lesser adjutant, little grebe, lesser whistling teal, minivet, Malabar pied hornbill, woodpeckers, pigeon, Indian paradise flycatcher, hill myna, Indian peafowl, red jungle fowl, red wattled lapwing, steppe eagle, Tickell's blue flycatcher, white-eyed buzzard, white-breasted kingfisher, white-browed fantail, wood shrikes, warblers और वल्चर। ये सब फेमस है और भी बाकी जातियों के यहाँ पे पंछी देखने को आप लोगों को मिल जाएगा। अच्छा, अब जानते हैं यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन अगर आप जाना चाहते हो तो कैसे जा सकते हो। इसका जो नियरेस्ट एयरपोर्ट है वो है जबलपुर एयरपोर्ट। जबलपुर एयरपोर्ट से ये पार्क 175 किलोमीटर दूर है। दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, पुणे, बेलगांव, भोपाल सब जगह से यहाँ पे डायरेक्ट फ्लाइट्स अवेलेबल है। और, और दो एयरपोर्ट है, एक है नागपुर, दूसरी है रायपुर। नागपुर से ये टाइगर रिजर्व 240 किलोमीटर दूर है और रायपुर से ये टाइगर रिजर्व 185 किलोमीटर दूर है। अगर आप ट्रेन से जा रहे हो तो यहाँ के नियरेस्ट रेलवे स्टेशन जो है वो है जबलपुर। जबलपुर से आप मंडला लेके इस टाइगर रिजर्व तक जा सकते हैं। जब मंडला है ये एक टैक्सी है, टूरिस्ट टैक्सी सर्विस, जो ये पार्क तक मतलब इस टाइगर रिजर्व तक बहुत ही इजीली अवेलेबल है। तो आप जबलपुर से भी जा सकते हो। और अगर आप बाई रोड जा रहे हो तो इस नेशनल पार्क में काफ़ी से मतलब जबलपुर, रायपुर, इन सब जगह से भी आपको रोड ट्रांसपोर्टेशन भी मिल जाएगा। आप अपनी गाड़ी लेके भी जा सकते हो। इस नेशनल पार्क की तीन गेट हैं, जिसमें से सबसे फेमस जो गेट है उसकी उसका नाम है कान्हा गेट, जो बेस्ट है। जबलपुर से अगर आप जा रहे हो तो यहाँ पे एक विलेज मिलेगा खटिया, उस खटिया विलेज से आप एक्सेसिबल है और यही गेट सबसे ज़्यादा फेमस है। और, और दो गेट है, एक है मुक्की, दूसरा है दूसरा अभी अभी खुला है सारही। इन दोनों गेट से भी आप इस जंगल में एंटर कर सकते हो। और इस नेशनल पार्क के आसपास काफ़ी सारी रिसोर्ट्स, होटल्स भी आप लोगों को मिल जाएगा, तो आपको रहने की भी कोई प्रॉब्लम वहाँ पे नहीं होगी। तो चलिए, ये था पूरा कान्हा टाइगर रिजर्व। मैं आज के लिए इतना ही। कभी मिलते हैं किसी और टॉपिक को लेके कहीं और किसी और वीडियो में। चलिए, नमस्ते।